हलो फ्रेंट्स वालकेम बैक अगरीन इन माई यूट्यूब चैनल कैसे हैं आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स आज जो मैं आपके लिए प्लॉट लेका हूं उसके साइज है 26 feet by 40 feet फ्रेंट्स यह हमारा जो फ्रेंट है वो 26 feet है और जो हमारा प्लॉट का यह लेंग है 40 feet है फ्रेंट्स यह इस्ट फेसिंग का वन साइड उपन प्लॉट है तो चलिए देखते हैं मैंने जो चीज़े डिजाइन करकी है उसके डिजेइस के बारे में जानते हैं तो इसके फ्रेंट में हमारी रोड है और इसी इस्ट फेसिंग से हमारी घर के अंदर एंट्री होती है हमारी जो फृंट याइंटर में जाने के लिए मैंने यहां पर सबसे पहले हमारी घर के अंदर जाती है प्रेंट गेंजी मैंने अंदर आप लोड़ को फाइन करके उखा घ्रनिभौ की बड़ा साइज आ अयूंग है और यहां तक नानने बरफी्ट वाल कहा कि यहां तक यांड तक कि यहां दरिए ऐसे और रिदर जाते हैं उखिन यहां पर हो किया हुआ है कार पार्टिंग किस्ट इसंट भू ही यहां से हम अप होते वे एक स्टेप मैंने पर दीजाइन कर रखा ग्रींफ से होते हुए चाहिए तो यहीं पर अपने गेस्टूम में भी जा सकते हैं तो यहां पर मैंने जुक्रीन प्रइब तो अब बात करते हैं इधर से इधर से हम घ्रीन एरिया से होते हुए हम चाहे तो अपने गेस्ट को अपने गेस्ट रूम में लेके जा सकते हैं तो यहां से मैंने यहां पर 3 feet 6 inch के यहां पर एक road जांग किया हुआ है जिसके तुरू हम अपने गेस्ट को यहां से अपने गेस्ट रूम के अंदर लगे जाएंगे तो ग्रेस्ट रूम को साइज है वह 12 feet by 11 feet 5 inch है 12 feet जो है वह इस डिरेक्शन में यहां से यहां तक है इस वाली वाल से लेकर यहां तक है और इसमें हमने टू-फीट ब्लेस कर रखे है जो टू-फीट बाई-6-फीट के यहां पर सोफे हैं और एक सेंटर टेबल बीस कर रखे ह है एक बेड़ है इसमें एक बेड़ भी ब्लेस किया है जिसका साइज है 3 feet by 6 feet अगर हम इसका इसका इस्तमाल करना चाहें तो कर सकते हैं तो इस वाली वाल पर हमारी LCD स्क्रीन आ जाएगी और इसमें हिस वाली रूम में मैंने एक विजाइन किया है जिसका साइज है 3 feet 3 feet 6 inch by यहाई फूर फीट जोके हमारी ग्रीन एयरा में ओपन होती है तो अभी बात करते हैं यहाँ पर इस गेस्ट रूम से गेस्ट रूम या द्रॉइंग रूम आप यूज़ करते हैं फ्रेंड तो अभी इसे हम एक और डिजाइन कर रखा जिसके तुरू हम अपने घर के अंदर तो इसका जो साइज है वो 3 feet है 3 feet के gate से हम चाहें तो हम इधर से भी इस guest room में आ सकते हैं तो इसके left side में एक toilet and bathroom design किया हुआ है जिसका size 8 feet 6 inch by 3 feet 6 inch 8 feet 3 feet 6 inch जो है वो इस वाली wall से लेकर यहां तक है तो इसमें मनें एक toilet का seat fix कर रखा है और एक wash fashion इसमें fix कर रखा है यहां हमारी इस वाली wall पर हमारी टैप आ जाएगी तो यहां पर इसमें जाने के लिए 2 feet 6 inch का है पर डिजाइन किया गया है जिसके तुरू हम अपने toilet and bathroom बातरूम में यह combined toilet and bathroom है friends तो इस guest room से जागे इसका असानी से access के जा सकता है सब्सक्राइब करने के बाद से जैसे हम आगे जाते हैं तो यहां पर एक मैंने एक staircase design किया हुआ है जिसका width 3 feet 3 inch जो काफी चोड़े staircase है और इसमें जो मिद्लेंडिंग पर आके और मिद्लेंडिंग से हम अपने first floor पर आ जाएंगे तो यह हमारी stairs के थीक नीचे हमारी car park हो जाएगी तो अभी बात करते हैं यहां से तो यहां से मैंने एक entry gate design के हुआ है जो हमारी घर के अंदर जो जाने का main entry जो है यही है जो हम car parking के बात से जाएंगे तो यहां से 4 feet का gate design के हुआ है जिसके तुरू हम अपने घर के अंदर जाएंगे तो जैसे हम जाते हैं तो यहां पे एक dining area, dining oblique lobby जो भी मैंने design कर रखा है जो कि यह काफी बड़ा dining area है यहां पे तो इसमें यहां पे window भी design कर रखा है जिसका size है 4 feet by 4 feet तो इसके तुरू हमारी जो भी natural light है वह हमारी dining area में आई भी friend हम चाहें तो डाइनिंग के बाद से अपना hand wash है यहां पे कर सकते हैं तो यह जो dining area का size 11 feet by 12 feet 9 inch है 11 feet जो है इस वाली window से लेके यहां इस वाली wall तक है friend और another direction में इस वाली wall से यहां तक 12 feet 9 inch है तो friends एक request करना चाहूंगा कि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे चलिया आगे देखते हैं इसके बाद से इधर से ही हमारा जो passage है इसके तुरू हम अपने guest room में भी जा सकते है जिसका gate जिसका जो door है वो 3 feet 6 inch का यहां पर door design है जिसके तुरू हम अपने bedroom में जाएंगे तो इसमें 3 feet 6 inch by 4 feet का यहां पर एक window design का रखा है जो हमारी wall पर आएगा और यहां से हमारी dining area में जो हमारी light है natural light वो इसी window के तुरू हमारे bedroom के अंदर आएगा तो अभी बात करते हैं इस bedroom के size की तो यहां पर 11 feet 5 inch by 11 feet का यह bedroom है 11 feet जो है इस direction में यहां से यहां तक और 11 feet 5 inch इस वाली wall से लेकर यहां तक है तो इसमें 6 feet by 6 feet का एक bed place का रखा है और यहां पर इस वाली wall पर हमारे LCD screen आजाएगी हम चाहें तो यहां पर आपने cupboard भी place कर सकत हैं और इसमें 2 feet by 4 feet का एक sofa भी इजाइन का रखाया रखाया तो इसमें इसको एजे sitting के लिए हम इसका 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 इसमाल कर सकते हैं फिर वापस आज है है अपने dining area में Dining area में Dining area अपलिक lobby जो भी आप समझेए यह दोनों काफी बड़ा है तो आप ऐजे lobby भी इसको तो इसमें गाइड़ा कि पड़ी लेकर यहां तक है और यहां तक बार के तरफ चले जाए भी तो अभी आ जाते हैं वापस फिर यहां पर इंड्री होती है बेड्रूम 2 में तो यह हमारे बेड्रूम 2 है जो काफी बड़ा बेड्रूम है अब देख रहा होंगे तो इसका जो साइज है 15 feet जो है 15 feet इस वाली वाल से यहां तक है 15 feet और अनदर डा आपर सफेटाव्ण सोफा को ओरें यह वालने इस वाले वाल पर मैंने डों वीटो आपए यहां पर नाधर वीटो य इसका है यह वाले वीटो जो है वाला यह वाला विंडो הי चहाए है तो वाले रूम में दो विंडो है यहां पर तो अभी बात करते हैं वाल साइज की और कॉलम पॉजिशन की तो वाल साइज हैं वाले बाहर दिजाइं का रखे हैं और इंसाइड की वाल जो है वो फोर पंट फाइट इंसेड की वाल नाए पर वाली बात्रों तो अभी बात कर लेते हैं कॉलम पोजिशन की तो यहां पर मैंने इसमें 15 कॉलम इसमें इसमें तो हमारी लास्ट वाली वाल पर थ्री कॉलम्स जो आप ब्लू कलर में देख रहोंगे जिसका साइज है 9 inch by 9 inch और यहां पर मैंने डिजाइन करके हैं तो आप प्लान कैसे लगा और आपको अच्छा लगाओ तो प्लीज करें और अपको प्लान क्या लगाओ अगरापको अच्रा लगाओ तो प्लीज लाइक करें कोई भी सेजिशन हो तो कमेंट कर दो मुझे बताएं और अब अभी तक अपने वाले चैनल सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नहीं बलांगे साथ फ्रेंड सब तक अपना ख्याल रखे हैं बाई बाई टेक केर थेंक यू